जे जे आ रहा है तो बेसिकली हम लोग जो दोका फ्राउट की बात कर रहे ना उसको समझते हैं कि आखिर यह है क्या चीज जो हम लोग उसको बात कर रहे हैं तो बेसिकली अगर इंग्लिश में एक डेफिनिशन देखते हैं स्मॉल में तो यह है दा क्राइम आफ यूजिंग इस होने मेथेट्स तो टेक दा सम्थिंग वैल्यूबल फ्रॉम अनधर परसन यानि कि वो बोल रहा है कि हम एना कुछ यानि कि अपनी नियते कराब रखे सामने वाले से हैं ना कुछ वैल्यूबल चीज उसकी उसके इमोशनल्स हो गए या फिर उसकी असेट्स हो गए या कोई कीमती चीज हो या कोई भी चीज हो जो हम उससे ठीन रहें किसी को मतलब दोका दे रहें फरेब करना है ना कि परसन हो प्रिटेंड टूब यह वाट और ही शी इस नौट इन और तो ट्रिक दबीपुल मतलब दिखाते हैं के हां मैं बहुत मतलब होनेस्ट हूं लेकिन दिन दुनिया की बात करते हैं लेकिन अपने अमल में नहीं है इस तरीके से यह मतलब यह फ्राउड है हम खुद से दोका दे रहे हैं कभी-कभी क्या लोगों को दोका देते हैं और कभी-कभी खुद को दोका देते इसी तरीके से एक कॉपी अफ सम्थिंग डाट मींस तो the real things in order to trick the people यानि कि जो हमारी copy होती है यानि कि हम बोलते हो ना कि original है watches में हमेरी original है shoes original है लेकिन उसकी duplicate भी होती है तो उसी तरीके से proud type होता है तो basically proud वही है wrongful gain और loss यानि कि वलत तरीके से फाइदा उठाना या फिर नुक्सान उठाना दोनों भी दोके में आते हैं ठीक है फरेव में आते हैं तो हम इसी पर आगे बढ़ते हैं कि तो फ्राउट कितने टाइब के banking फ्राउड है फ्राउट्स टुदा गवर्मेट यानि कि हम लोग banking में धोका हो रहे हैं और हमारा यहां पर यह हो रहा है जो हम्वर्मेंट को दूका दे रहा है या फिर हमें दोका दे रही है है ना करंजी में हो रहा है हमें confidential outright में हो रहा है मतलब फॉल्स कोई भी फॉल्स कंपशनी तो उसमें हमें दोका हो रहा है है जो हमने बहुत तरीक़े से लोग थे रहें केडिट कार्ड के समें दे रहें फाल्स अडीजमेंट में दे रहें दे रहें दोका है ना सब्सक्राइब सत्र। भाई दीख रही है ना ऑर समको दीख रहे हैं तो इसी तरीके हैं ना हम लोग ने बहुत सारे अपनी अडेंटिफाइड मतलब हम दूसरा कुछ भी नाम लेके हैं नाम लोग अपना एक दूसरे को दोका देते हैं टशसें में हो गया यानि हम सहरो आपना टैक्स जो बता बताते हैं उसमें खलत करके गौर्मेट को हम दोका दे रहे हैं हो को इसमें थोका देने में अबonnaise इसमें से जो मेन चीज है ना होता क्या था पहले हम लोग है ना मतलब ट्रैडिश्टनल एंड था साइबर इसमें हमारा आज का जो कॉंसेट टार्गेट हमने प्लान किया है वह साइबर या फिर हम लोग डिजिटल प्राउड जो बोलते हो या फिर जो ऑनलाइन स्कैम्स हो ग रूखा दिया जा रहा है इसके लिए है अज़ी है तो ट्रैडिश्टनल एंड इस तरसे हम दोनों के बीज में बदला पुराने दोके कैसे होते थे और नये कैसे हैं वह थोड़ा सा इसको एक बार देख लेते हैं जैसे क्या होता है पहले है ना ट्रिश्ट यानिके खबजा करना यानि के प्रॉपर्डी में हम इना घुसपेट करना हमने खबजा कर लिया या किसी का घर खबजा कर लिया अभी हम खाली नहीं कर रहे या उनके इसमें घुसके हम उनकी परमिशन हम उनकी प्रमाइसर्स में इंट्री कर ले रहे हैं ना उसी तरीके से हो जाते हैं यानि कि पहले प्रॉपर्टियों पर खब्जा होता था या अपनी मतलब गुंड़ा-गर्दी से और यहां पर हैकिंग होती है डिजिटलाइज में ठीक है तो और ही थीज यह है कि पहले जो करते थे वो लोगे ना मतलब अनपढ़ जाहिल मतलब क्या अब क्या ही बोलूंगे मतलब गुंडे दाकू उस टाइप के होते हैं अब यहां पर जो होती है ना यह सब पड़े लिखे होते हैं और बहुत ज्यादा एक्सपर्ट होता है इनको ट्रैक करना भी बहुत डिपिकल्ट होता है उसी तरीके से चोरी होती थी यहां पर भी हो रहे यहां पर रहे दैरों को लाए इस तरीके से पहले कनेक्ट होता है एक क्रिक्वें जो कर दिया अब होता है यह पर दिया वाइंज कर दिया उसकी चला नुटसान पहुंचा जाता था डिजिटलाइज में क्या होता है जो आपके फाइल्स होती है आपके डॉकुमेंट्स होते हैं आपका डेटा होता है उसमें वाइरस वगेरा यह करके उसको पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है उसको आपको रिकवर करना बहुत चालेंज हो जाता है है न यह चीज़ है उस इसके अगेंस में आप एक्षिन ले आपके पास राइड से लेकिन आपको रोका जाता है मसल पावर से या फिर अपना पॉलिटिकल पावर से तो यहां पर भी ऐसी होता है डिनाईल अफ दे सर्विस से इसमें जैसे आपने इमेल खोला आपका इमेल है आपका अकाउंट है आ आपको अटाइक किया जाता है फ्रोगरी यह होता है तुम्हारा परे भी डादर डिलिन यानि के तुमको डिडिंग करके वहां से पूरा डेटा उठा लिया जाता है तुम्हारी इंफॉर्मेशन वगएरा पूरा चीटिंग धोक्यबादी होती है तुम्हारे यहां पर कह तुम्हारे मेल्स होते हैं जो तुमने मेल किया है कुछ इंकॉर्मेशन तुमने एक दूसरे से पास की वह मेरे थर्ड पार्टनर के पास में है जैसे मैं अगर मैं टेलिग्राम का प्लैटफॉर्म यूज कर रहा हूं तो मैं आपको जो मेसेजेश कर रहा हूं या आप कोशिंग हो रहा है वहां की इंफोर्मेशन आपके कांट्राइंट्स लिकिद्". है आपकी टेंडर लिखें सकते हैं आपकी वाइंग प्राइज लिके जो सकती है बहुत सारी चीज़े हैं तुम्हारे डेटा चोरी हो जाता है जिसकी वघ्लिज से तुम्हें huge loss फेस करना पड़ता है उसी तरीके से पहले copyrights का यह होता था कि मेरी जो intellectual property मैंने जो properties होती है उस पर मेरा ही हक उता था मैं उसका क्या बोलते हो trademark होता था मेरा copyrights में पहले लेकिन अभी क्या हो गए intellectual property इस में क्या होता है कि मेरी कंपनी ने इतना propit किया एकन मेरा बैरन कीट प्रिपर होने से पाले मेरा डेटा मेरा प्रॉफित क्यों लॉक हो जाता है यह हमारा पूरा मुत बहुत ज्यादा इंपाइट वह बड़ता है तो मैं उस पर क्लीम करते हूंस मिरे करे लिद कर कर रहा है या फिर मैरा supplier है जो मेरे agreement कर दिया है कि वो मेरे अलबा किसी और competitor को मेरा product sale नहीं करेंगा लेकिन उसके बावजूद भी क्या होता है ना वो sale करता है दूसरे तरीके से तो यहां पर है ना copyrights का issue आजाता है और उसी तरीके जैसे तुम्हारे options material हो गया है यानि कि जैसे पहले मतलब कुछ भी आपकी privacy हो गई जैसे पहले पहले दौर में क्या होता था आप smoking कर रहे हो आपको मतलब डराया जाता था कि हाँ भाई मैं जानता हूं तुम्हारे पारेंट्स को बताऊंगा या फिर तुम कहीं घूम रहे हो बिना permission के तुमने किसी होटल में वैडी ती तुमको देख लिया कि भाई मतलब फादर ने देख लिया बड़े भाई के दोस्त ने देख लिया तो यह पूरे मतलब हम बताएंगे एक मेटेरियल इस नॉट मतलब कोई हार्ड होगे रहा है एक information विस्टिकली तो लेकिन आज के डिजिटल में उसी तौर में है ना क्या हो रही है पोनोग्रॉफी हो रही है जो तुम्हें उस तरीके में से फसा के ना तुमको पूरा सा एक स्क्राइब मतलब पूरा सा तुम और यहां निकल गयें सभी है तो इसी तरीके से ना जो हमारे इन लोगों के जो स्क्याम करते ना यह बेसिकली इन आदमी लोगों को पहचानते गशियों कि मेरे को पहले जब चोर भी चोरी करता है ना तो पहले वो अपनी सुसाइटी में ब्हूमता है कि हां भाई मुझे क इसको pocket मारना है अगर वो railway track पे आप जैसे दिखते हो platform पे हां कि बंदे तो गुमते रहते हैं लेकिन वो बंदा perfect customer को अपने client को पहचान लेता है कि हां मेरे वो इसी की pocket मारनी है है वो सब santic नहीं मारता है क्योंकि वो target अपना choose करता है तो यहां पर किया होता है ना target किस तरीके से होते हैं आảके emails क्यूंकि आपकी पूरी information आपके emails में होती है है वो तो यहां अपकर target sister भी connect हो जाएंगा आपकी personal information से भी link हो जाएंगी आपके कुछ properties वगेरा के जो भी documents है वो सब मिल सकते हैं मुझे email के तुरू है ना अपका अगर मैं email पर अटक करता हूँ उसी तरीके से मेरे आपका bank account हो गया credit card हो गया आपका ATM cards हो गया यह सारी चीज़े आती है यहांसे मैं easily आपको है ना पैसा ले सकता हूँ और उसके अलबाद जैसे personal data on the social sites cloud storage आप देखते होंगे कि आपके पास में है ना क्या बोलती हो आपने personal folders बना के रखे हैं आपका storage है facebook में आपने पोस्ट कर दी अपने इंस्टा पर फोस्ट कर दी अब आपको track करते हैं कि आपका बंदा है का जैसे आपने डाल दिया कि मान हाँ traveling क्यों दुबई आप जब दुबई travel कर रहे हो तो इंडिया में आप नहीं हो आपने उसको information दे दी कि वह travel कर रहा है तो आप वह आपके parents को target करेंगा कि वह बंदा जो दुबई गया उसका accident हो गया ऐसा कुछ भी हो गया तो मतलब उसको personal information उसको मिल रही है जो आपकी personal information है है ना या फिर आपका कुछ भी हो गया accident हो गया कुछ भी मतलब आज की date में आप अगर खाना भी खा रहे हो तो आप social media पर पहले post कर रहे हो है ना तो यह हम अपनी personal data को है ना इतनी आम कर चुके हो जिसकी वजह से हमारा हमारे पर attacks बहुत easily हो रहे है उसके बाद हम आते हैं अगले वाला है biometric data password mobile devices and the access device जैसे आप देखते हो कि mobile में आप है एक folder बना रहे हो ठीक है जैसे आपकी कुछ privacy चीज़े है या कुछ photos है या पिर आपके कुछ documents है तो आप उसको क्या कर रहे हो mobile में रखते हुए भी है ना कुछ एक special locker यूज़ कर रहे हो अब वहाँ पर क्या होगा अपने उसको अपना biometric का data दे दिया पूरा locker दे दिया और आपने उसमें personal यानि कि particular folder में अपने private documents रख दिये अब यह बता उस folder को बनाने वाला कौन है उसके पास तो selective data जा रहा है आपका है ना आप जो data किसी को नहीं दिखाना चारे वही data उसके पास जा रहा है यानि कि data filter होके जा रहा है उसके पास क्यूंकि उसको भी पता चल गया कि भाई मेरे पास जो data रहा है वह बहुत secured यानि कि बंदा भी चाहता है कि यह मैं इसको secured रखे इसलिए वह मेरे पास रख रहे है अब पूरा privacy उसके पास चले गई यानि कि आपने उसके आपने क्या टर्स किया अगर मानों वह leakage करता है तो वह आपको leak करता है आप डेटा तो आप क्या कर सकती हो आपके पास कोई ही नहीं है लेकिन हम उसके बावजूद भी है ना उसको safely समझ के हम लोग वहाँ data store कर रहे हैं करें है ना भाई लोग तो उसी तरीके से अपन जाते है एप्स और पर्मिशन्स और मुबाईल लैप्टॉक्स अब जब मुबाईल यूज़ करते हो तो आपको बहुत सारी यानि कि आपको 10 परसंट 20 परसंट 25 शुक्या 100 रुपिया आपको बहुत सारे है ना एप्स मिलते हैं जो आपको बेनिफिट देते हैं या फिर आपको रिफंड देते हैं उसकी चक्कर में आप क्या करते हो बहुत हर मुबाईल और आपको आपके मुबाई की डेटा और प्राविसी सब एक्सेस करने के लिए पर्मिशन देते हो यह चीज़ें मतलब यह सौफ टार्गेट है ज लेकिन आपकी फैमिली इसको कौन बताएंगा ठीक है अभी हम आगे बढ़ते हैं इसमें क्यों यह जरूरी है इतना वह हमको जानना है ठीक है मतलब समझ में आ रहा है हम लोग क्या मतलब यह इस पर हैं थोड़ा सा कोई रेस्पॉंस करेंगे तो फिर अपन आगे बढ़ते है तो यहां पर जैसे मतलब हम आगे बढ़ते हैं यह देखो यह कुछ न्यूज है यह एक हफ्ता मतलब यह एक हफ्ता भी नहीं हुआ है विती ने वीक की न्यूज है मेरे पास बैंगलूर सीनियर जर्लेलिस लॉस 48 लाक इन्हें ऑनलाइन पैटेक्स पार्सल यह स्कैम है कैसे पता चला इसने अपना पर्सनल डेटा लिकेज कर दिया कैसे लिकेज क्या कोरियर पे इसने डिटेल्स लिख दी कि हाँ फ्रॉम एंट्टू वाला डेटा रग दिया इसकी लिकेज हो गई और इसके पर पॉल लाग रुपया उडा लिया उसी के नीचे देखो आप नी अंगलूर वमें लॉस उर्पीज फॉट्टी एट तौजन वाल पर्चेसिंग एक्स ओनलाइन मतलब अंदा खरीदने की चक्कर में इन्होंने फॉट्टी एट तौजन रुपीज का लॉस बुक कर लिया है ना रिजन क्या है इनका अगर आप डीप में पढ़ोंगे ना तो वही पता चलता है कि मतलब इनको है ना पांच-दस रुपय का कुछ डिस्काउंड मिल रहा था यह देखो विक्कम ओनलाइन शॉपिंग स्कैम लूजिं 48,000 ता उमें क्लिक लाउन लिंक ओफरिंग 8,000 एक्स ऑफ रुपीज 99 रुपीज विट नो डिलिवरी चार्जस शी है डिसाइड़ तो बाई 4,000 एक्स ऑफ रुपीज 49 समझ रहो मतलब पांच-दस रुपय की चक्कर में इन्होंने बहुत ज्यादा नुक्सान कर लिया क्यूं क्यूंकि यह चीज़े हमें लेकिन हमारे घर में जो पैमिली मेंबर्स हैं सिस्टर्स हैं बहन है वाइफ है उनको यह चीज़ें आपको बतानी है कि हमारे साथ क्या हो सकता है क्योंकि ऐसे केसस बहुत हुए हैं और हम आगे जाएंगे तो आपको और भी चीज मिलेगा यह देखो उसी साइड में राइ इंडियन लूजिंग लैक्स तो दे न्यू कोरियर स्केम वाट इस हापनिंग हाव तो स्टे सेफ ठीक है इसमें फिर वापस एक आर्टिकल भी है ठीक है यह सेशन्स लेने का भी हमारा यही था क्योंकि आब हम लोग जो है पहले तो एक टेलीग्राम में हम लोग हैं क्योंक कि अब्दुलकरीम भाई मुझे एक पचास हजार की जरूत है आग मुझे दे दो अब्दुलकरीम भाई मेरे को इमिडेटली दे देंगे क्यों कि मैं शरीया का अदमी हूं इस तरीके से मतलब भाई नहीं देना है या फिर यह इसलिए भी दे सकते हैं कोई मेरे नाम से भी नहीं है कि वो दे रहे हैं इस तरीके से काम हो सकता है यानि कि मेरा डेटा भी लीकेज है और आपका डेटा भी लीकेज है तो दोनों के डेटे को यह लोग मैच करके हैं हम एक दूसरे से लूट सकते हैं पैसे ठीक है तो हमें यह चीज़े थोड़ा सा ध्यान में रखके कर आपने पर मिस पर आप यह तो आप दे रहे हो मैं वही बोल रहा हूं आपको आपको उस चीज की जरूरत है तो ही आप दो आप समझ रहे हो और उसके बाद आप अनिस्टॉल कर दो आप जब मूबाइल में देख रहे हो ना मतलब बहुत सारी आप ऐसी होती है जो गूगल प् आपको डिरेक्ट वेबसाइट से डाउनलोड करनी पड़ती है तो वैसे आप मतलब डेटा लीकेज होता है और आप भी देखिए आज आपके पास में आप कोई भी मूबाइल ओपन कर लीजे आपके पास में मतलब कुछ जरूरत थी आपने अप निस्टॉल कर लिया अब जरूरत नहीं है एक्जांपल मैं बताता हूँ पोर्टर को सब जानते हो ना कंपनी पोर्टर जो शिफ्टिंग करती है अगर मुझे घर शिफ्ट करना है तो मैंने पोर्टर डाउनलोड कर लिया और मैंने अप बुक कर लिया ट्रक अब मेरा काम खता मैं अभी मेरे वो जर तो वही अभी जैसे भी गाउं में आप मानो कि आप किसी गाउं में रहते हो आपने कोई मेजर सिटी पहुंची आपको ओला कैप्स की जरूरत पड़ी अपने ओला कैब इस्टॉल कर लिया अब आपने ट्रैविलिंग कर ली जब आप गाउं वापस चले गए तो आपको ओला कंपनी होती है न हम लोगों ने उनको भी पर्मिशन देई रखी होती है तो हमको उनको थोड़ा सा ध्यान देके यह करना है ठीक है हम लोग आगे बड़े अभी जी बाड़े आगे सेवर जी बाई आप पूछ रहा था मैं जो आप बता रहे थे आप के बारे में यह फोटो अपने कॉलेज के फोटो अग्यरा को है न जोगों क्या करते है dopamine में एक फोल्डर बनाते हैं फोल्डर लॉकर होता है वह तो वहाँ पर डंप कर देते हैं यह पूरे फोटो equipment अगाल के वहाँ परे फोल्डर में डाल देते हैं उसको अपना बायोमेट्रिटीय पासवड़ देके उसको लॉक कर देते हैं अब यह मैं बताना चाहरा हूं कि वो फोल्डर बनाया किसने उसकी कमपनी कोई तो कमपनी होंगी ना जो फोल्डर बनाती है हाँ तो अभी क्या हो गया उस company को तो filter data मिल रहा है ना कि भाई मेरे को जो privacy में तब मुझे जो photos चुपा के रखनी थी example मेरी और मेरी wife की photo है मैं gallery में नहीं रखता क्योंकि मेरा mobile personally use होता है तो मैंने उठा के वो folder में रख दी अब मानो company के पास directly मेरी private photo जा रही है उसको filter हो के data मिल रहा है मैं यह बोलना चाहरा हूं है ना तो हमें इन चीजों से भी बचना है क्योंकि हम फोल्डर सो खेरा नहीं लेना है हमको पता ही नहीं है कौन company है कौन है जो folder बना रहा है आप देखो YouTube downloader मतलब आप चेक करो आपको ठीक है अभी present trends कैसे है पता है market में जो चल रहा है ना प्रॉडसर इंक्रिजिंग using social media जैसे मैंने बता है आपने Facebook के पोस्ट कर दिया I'm traveling to Delhi I'm traveling to Mumbai उस बेस पे आपका data मिल रहा है और उसी तरीके से है ना आपके calls हो रहे है ठीक है और आपकी Facebook मतलब e-commerce वगेरा website से है आपक each cases है ना हम लोग deep by deep study करेंगे मतलब आगे discuss करेंगे ठीक है इसके बात हो गया people are sharing their credit card details यह तो पुराना है मतलब card details वगेरा and OTP लेकिन आज की rate में OTP हम लोग है ना मतलब बहुत इसको हलके में ले ले रहे है ठीक है इसको थोड़ा सा ध्यान देना होगा people sharing online banking username and password क्यूंकि जब से google पे phone पे आ गया हमने मतलब सब कुस देना शुरू कर दिया people are installing remote access mobile apps as per the direction of the fraudster हम लोग को बोला जाता है कि ठीक है यह mobile app कर लो यह download कर लो जो लोग नहीं करते हैं मतलब जो थोड़ा सा नादान रहते हैं नहीं समझते हैं यह उन चीजों में आते हैं या पिर और निकलती नहीं मतलब उन्हें पता ही नहीं है तो उनको लगता है कि कोई अच्छी डिला रही है चलो हम बुक कर ले जैसा हो एक लड़की ने अंडे बुक करके मतलब 50,000 रुपे लॉस कर लिया है तो इसी तरीके से यह चीज़ें होती है क्योंकि फिलिप कार्ट पे या पताना है बिल्कुल ठीक है बहन हो सिस्टर हो है आपके दोस्तों यानि के मानों कि आप तो अच्छे है लेकिन आपके साथी में कुछ है जो मतलब इसी तरीके से मतलब थोड़ा सा कमजोर है नहीं समस्ता या फिर पड़ा लिखा नहीं है तो भाई उनको भी इस इन हम उसको देखते हैं ठीक है यह हमारे मैंने भी सेलेक्टिव एक दस ट्रेंड हमने पकड़े हैं ठीक है जो हम आपके साथ में मतलब डिसकर्स करेंगे इंशाला यह जो दस ट्रेंड है यह हर एक के बारे में एक एक चीज़ एक्जांपल के साथ में हम लोग करेंगे ठीक है यह कहा है एक है OTP fraud दूसरा है fraud using remote access mobile app ठीक है यह कैसे होता है यह भी देख लेते है UPI fraud जो अपना Google पे phone पे है जो UPI होता है उसका refund fraud Olex fraud using the digital documents of the men in uniform fraud using fake SMS SIM swap fraud QR code scam fraud using the Google business side ठीक है यह payment fraud using the Facebook ads and the fake e-commerce ठीक है यह 10 है हम लोग इस पे है थोड़ा सा discuss कर लेते हैं ठीक है एक है पहला है OTP fraud तो यहाँ पर क्या होता है victim reveals the debit card and credit card details and OTP online password receive the mobile and the fraudster lose the hard-earned money simple चीज़ क्या होता है कि तुम्हारे तुमने पहले shopping की हो या फिर तुमने सुगी जुमैटो या इतिनी वेबसाइट से आपने कहीं से भी कुछ न कुछ online book किया हो तुम्हारा data leakage हो चुका है ठीक है अब वो बंदा क्या करता है आपका सब कुछ यह करके आपको OTP data सब कुछ करता है सिरिफ उसको OTP चाहिए होता है वो आपको call करता है call करके OTP लेता है OTP is for the personal use if you reveal the OTP the money will be support away from your bank account ठीक है आपका पैसा निकलेगा अब वो तुमको करता कैसा है आप अपने flip card का shopping book किया ठीक है आपने order book किया order dispatch list बन गई होंगी factory से या फिर उसके अब वो data leakage हो गया ठीक है जब courier print होके आता है flip card का तो उसके पर address आपका लिखावा होता है ना पूरा two address में आपका पूरा नाम number आपका सब कुछ लिखावा होता है तो जब पूरी list ही बन रही है कि company से हैं तो कहीं न कहीं ये data leakage हो रहा है ठीक है अब या courier वाला है जब आपका flip card से आपने order book किया अभी वो आपके घर तक पहुचा नहीं आपको call आ जाता है फ्राउडर call करते हैं बोलते हैं कि सर जी मैं यहां पे खड़ा हूँ मैंने आपने फ्राउड बुक किया था एक काम करिएगा मैंना delivery आपको दे दूँगा मेरा time shift का time खतम हो रहा है at least आप OTP मेरे करके है मेरे को यह time schedule में मेरे को वो deliver दिखाना है system में मैं आपको लाके दूँगा क्यूंकि आपका already COD order है cash on delivery है आपका तो पैसा कटने से रहा सिर्फ यह delivered कर दिया मैं यह OTP है अब आपको पता नहीं है आप OTP दे देते हो उसको आपका पैसा वो link होता है पूरा link करके है आपको OTP जनरेट हो रहा रहता आप पढ़ाई नहीं करते हो प्रॉपर तरीके से message को या दे देते हो या फिर हमारी sister बहने आप office में हो या कहीं आप काम पे हो या job पे हो तो लेकिन आपके नाम से order आ जाता है या call आ जाता है फिर वो data फिर आप बोलते हो कि ठीक है ले लो मैंने ही किया था अब तुमको लगता है कि तुमने जो mobile book ती थी वो आ रही हो लेकिन उससे पहले कोई दूसरा इस camera आके आपके mobile के favor में वो आपको है ना पैसा loot के आपके चले जाता है उसी तरीके से courier का courier में क्या होता है कि आपने courier कर दिया from or to दोनों का address है आपके पास में है ना अभी जैसे मैंने list है मेरे primary documents है मेरे premium documents है तो मेरा उसका piece charge भी ज्यादा रहता है तो मेरा data leakage हो रहा है जैसे एक truck वाले में courier वाले ने है मतलब मान के चलिए कि Bangalore से उसने है courier pack या Delhi जाना है तो Bangalore से जो shipment निकल रहा है उसकी proper list बनेंगी ना कि कितना courier है कौन सा urgent courier है कौन सा premium courier है ठीक है order place अभी क्या हो रहा है ना आपने order जैसे book किया था अब यकिन मानिए था एक courier पे है ना भी मेरे recently इतने scams होया है courier पे मैं normally मेरा courier का मैं courier करते रहता हूं कुछ cities में तो मेरे मेरे को call आ गया बोलते हैं कि sir आपने courier किया था इसका इसमें है ना मतलब यह चीज़े है आपने drugs रखके courier करती है इस तरीके से बोले पैसा चाहिए order place आपने कुछ order किया था एक website से यानि कि random website से अपने order place किया अच्छा आपको पुड़र को मिल रहा था तो आपने order place किया अभी वो आपको पल डिलिवरी के लिए आ गए अपने website को नजर में रखते हुए ही आपने किया पुड़ की थी जब वो घर पे आ रहा है ना तो आपकी वो बोलता है कि sir आप OTP दे दो मेरे को ठीक है या फिर वो आपको बोलेंगा sir आप online payment कर दो 50% discount में ले लो ठीक है यह इस तरीखे से है ना OTP frauds होते रहते हैं तो आप लोग घर में अपने बताईए आप लोग भी थोड़ा सा इंशूर रखी है कि OTP हमें किसी को भी share नहीं करनी है ठीक है तो उसके बाद आता है दूसरा होता है यूजिंग रिमोट एक्सेस है जैसे कि यह दो एप्लिकेशन से एनिडेस्क एंड़ टीम वीवर यह क्या करते हैं पता है जैसे मैं इसको इंस्टॉल करके आपको एक्सेस अलाओ कर देता हूं तो मैं आपका से उठेजर देदेँ गा तो वह बैठे देगे मेरा सब्लाओर करके books करेंगा यहां के उसी के सीयरओना और खञेर मेरेग हो सीयर के से जिए और किलिक नहीं कर पाईगा लेकिन हाने अब सीक आप सभी option functions को यूज़ कर पाऊंगे तो इस हीज में क्या होता है आपके पास पूरा details होता है OTP PIN वगएरा सब कुछ होता है तो यह बंदे लोग क्या करते है एनिडेस का link install करवा देते हैं आपके mobiles में और आपका पूरा mobile का है हर चीज़ जब उसके पास में आपका OTP वग Google पर सब यूज़ कर सकता है लेकिन यह बहुत major है बड़े data वगएरा के लिए यूज़ होता है लेकिन इतना तो commonly नॉर्मल इसमें नहीं हो रहा है लेकिन यह चीज़ officially में होता है ठीक है तीसरा है UPI fraud यह बहुत common fraud है हमारे इसमें ठीक है मतलब UPI जो फ्राउड होता है ना पर अप्लाई करना पड़ेंगा री sameिट करना पड़ेंगा डीचेल कुछ मुझे शेर करनी पड़ेंगी वह बर्डेंगा का यह बर्डेंगा है आपका भ्रेंकिन का बहुत यह बंवेंगी करने पाटइब है यहां से ऑनग आपको आपको बобщे बूल्ड है है आपको कॉल सेंटर नमबर है उस पर बेजिए वो कॉल सेंटर नमबर भी उनिका होता है और यकीन मनिए का कॉल सेंटर से नमबर यादा रहा है आप कभी भी Google में जैसे किसी भी कंपणी का आप टैली कॉल सेंटर दूंडते नमबर दस बार चेक कर लीजिएगा क्योंकि फेक वेब सा को यह करना है इसको लूटना है उसको बोलता है कि particular message से आप है ना हमें लिंक बेज दीज़े तो जब वो लिंक उस नंबर से जाता है ना डीपारट उसका सब कुछ इसमें इस तरीके किया जो आपका UPI है ना आपके phone number कि जागे उसने अपना phone number दाल दिया आखत्म अब उसको OTP आना है एकबार OTP आपढ़े तो उसका account में UPI यानि कि mobile number चेंज हो जाएंगा तो उसके बाद दूसरी बार चाहे वो पैसा उड़ा ले सकता है आपका इसको एक बार देख लेते हैं एक थोड़ा सा इसको समझाने के लिए मैंने बोला है यह नंबर वन है यह है फ्राउडर ठीक है इसने क्या किया एक इनिस्टाल यूपी आई मूबाईल आपने मूबाईल में इनिस्टाल कर ली ठीक है उसने क्या किया दूसरा जो कॉमन में नहीं उसको बोला के सेंड एक समस भेजो विद इंस्ट्रेक्शन फॉर्वर्ड तो थे स्पेसिफिक नंबर वो बोलता है कि यह पर्टिकुलर मेसेज अप इस नंबर से इस नंबर पर वेजो यूपी आई से अपने नंबर पर यहां से वो क्या करता है अपने मुबाइल को लिंक कर लेता है अब सिरिफ उसको क्या चाहिए मुबाइल नंबर एड हो गया मेरे मोबाइल से सिरिफ मुझे ओटीपी चाहिए अब ओटीपी के लिए वापस उस कॉमनमैन को कॉल करके उसको है नंबर ले लेता है उससेatellite. उससे ओटीपी ले लिया चऱ एक बारोटीपी रिलीज हो गई बस उसके चैसे एक बार में मिन्मम मृझ निकल सकता अगर जब होता है तो आपको करना क्या है तो इससे आपको करना क्या है आपको पहले इमिडियेट ही आपको कस्टमर के को कॉल करके आपका इसमार्ट इससे पूरा नमबर ओटीपी पीन अगरा सब को चेंड कर सकते है या फिर नहीं तो इमिडियेटल आपको नियर इस बैंक पर जाके आपका bank account को freeze करना है ठीक है उसको block कराना है और यह ध्यान में रखना please remember in UPI fraud blocking the debit card will not stop the fraud from the transferring the money from your bank account you need to block your bank account ठीक है दोनों अलग अलग चीज़ है bank debit card credit card यह अलग चीज़ है और आपका UPI अलग है यह दोनों bank से अपके main account से link रहते हैं इस तरीके से यह majorly rade by यह जो है दो है ऊदो यह जो है ना ऑवार से यह अदर की कोई contributes but bandwidth जब टमेंट में भी आ हो रहा है तो आपको बैंक में जाना यह जाना यह में भी हो रहा एक आपको बैंक कोई ब्लॉक करना है अप UPI मतलब और उ चुका है तो आप 솔직히 को ooh मतलब नहीं है समझ रहे हैं आपको बैंक अकाउंट को ही फोल्ड करना है मतलब उसको फ्रीज करना है ठीक है और इसको ध्यायल में रखी गया कार्ट पेमेंट सिस्टेम एंड यूपी आई सिस्टेम सार कंप्लीटली डिफ्लेंट ब्लॉकिंग काउड इस नौट इस सोलूशन लोग बोलते हैं कि डेबिट कार्ट बंद करा दो कार्ट ब्लॉक करा दो उससे कुछ नहीं होने वाला है पैसा जब तक यूपी आई का है त बहुत सारी वेबसाइट बना ली है उन्हें फोटो मिल रहे हैं उन्हें पूड़क्स मिल रहे है प्राइस टैक करना है बस ओर लिस्ट करना है तो यहां पर क्या होगा आप जब यहां करोंगे एक कॉंटिटी ब्लॉप करोंगे तो 90 परसंट डिसकाउंट अप क्याश बु और होता भी यह है कि जब आप बुक करते हो तो कोई दूसरा आइटाम ही डिलिवर्ड होता है आपको बस्ताइम पे तो गेट रिफंड विक्टम्स करेक्ट तो दा नंबर गिवन इन दा फेक वेबसाइट वो आज देम तो रिस्टॉल देखो एक बार क्या होता है ना आप और बुक भी करते हो आपको और डिस्पैज भी किया जाता है यापने वेबसाइट से ओडर बुक किया था आईपोन का और आपको भेजा गया सेम्शन अभी आप क्या करते हो वहाँ पे जो टेली कॉलर नंब करके बेज देता है आप आपको यह लगता है कि हां मैं कंप्लेंट राइस करने के लिए वह लिंक यूज कर रहा हूं तो आप उस केस में क्या करते हो आप बहुत सारी डिटेल्स में अपडेट करके ना बेज देते हो अब आप अल्रडी ऑनलाइन पेमेड हुआ रहेता है उस तरीके से आपको पूरा पैसा वो लोग लेते हैं और दूसरा होता है फ्राउड यूजिंग ऑनलाइन फ्राउड पोस्टिंग आज गौर्डमेंट अप्रोई क्या होता है आप देखोंगे फेस्बुक पे है ना आपको बहुत सारी चीजे है ना बहुत सस्ते में मिलती जैसे आप बाइक देख रहे हो ना नया दो हजार देवीस वाइस का बाइक है ना आपको 50,000 रुपे में मिल जाएंगा या 30,000 रुपे में मिलेंगा जब उसको आप कांटक करते हो तो वह बोलेगा कि यार मैं आर्मी में काम करता हूँ मेरा शिफ्टिंग चेंज हो गया है मैं पूरा आपको इना शिफ्ट करवा दूँगा मेरा सस्ते में दे रहा हूँ आप मुझे पहले इना 10,000 रुपे अडवांस करवा दो फिर मैं आपकी लोकेशन पे वाइकल ट्रांसफर करवा दूँगा आप उसके बाद मुझे पैसा दे देना इस तरीके से ना वह पूर शाहद आप लोगों ने भी मतलब इसको फेस किया होंगा सुना है अच्छा ओके तो यहां पर क्या होता है इस फ्राउडसर्स विल पोस्ट फेक आड़ और दा कार बाइक्स विद्दा विक्रिटिव प्राइज दे विल शेर फेक पूरूफ आड़ी तो जैसे आर्मी मैन ब अब यहां पर बेसिकली क्या होता है आप फेस्बूक पर यह बहुत मिलेंगे आपको जब फेस्बूक आप सेल्स अड़ देखोंगे ना वहां पर आपको बहुत मिलेंगे और अक्सर आर्मी की फोटो अगरा रहे था और यकीन मानियागा उनके मूच्छ फ्रेंड जो आप अगर देखोंगे ना प्रोफाइल में कम से कम तीन तीन हजार पांक पाँच हजार लोग होते हैं उनकी मतलब फ्रेंड लिस्ट जो होती है ना उसमें इतने बंदे होते हैं वो इस तरीके से मतलब आपको कॉन्फिडंस ले ले लेते हैं कि भाई इतने बंदे हैं इसके लिफ्टिंग कराऊंगा आपके पास में पंद्रह हजार दो फिर पांच हजार दो इस तरीके से मेरे मेरे गाओं में एक चोटा सा लड़का मतलब बागबान है उसने 75,000 रुपे लास कर लिया उसको 25,000 रुपे की एक्टिवा दी गई थी 25,000 की एक्टिवा से लेके हैं व लाइक मिल सकती थी ती ती तरीके से होता है यह तो हो गया हमारा सेल करने के लिए यानि कि जब कोई भी प्रॉडक्स आपको सेल करते हो ना उनलाइन वखेरा कि इसमें वह ओफिसर बोलते हैं लेकिन बाइयर भी क्या करते हैं अक्शन करवाते हैं जैसे कि गवर्मेंट के अब यहां यह भी होता है आपको पता होना चाहिए कुछ आउटी कुछ देताओं आजकी दोर में हैं कोई कंपनीज जो नई कंपनी जो आ रही हिए owners के landlord के पास गए बोले के सर आपको showroom की dealership दे दोंगे 5 लाग 25 लाग ठीक है उनका मिल के करके मतलब पूरा सा लूट लिया company के पास में यही नहीं है कोई information ही नहीं है जब वो आ रहे हैं के नहीं company ने declare कर दिया के नहीं company own कर रही है सबी मतलब company किसी को dealership नहीं दे रही है एथर के नाम पर एथर की मतलब नॉर्मली मेसेज आ रहे हैं मतलब हम लोग एथर के distributors हैं आपको distributors चाहिए इस location में इस district में मतलब सोचो अगर आज की डेट में मतलब two wheeler का distributor होना कितना बड़ा है अब 25-30,000,000,000 में हैं बड़ा बड़ा आदमी स्केम में आ गया इसके जब बाद में company को declaration देना पड़ा कि हम लोग है ना मतलब कोई dealership नहीं दे रहे हैं इस तरीखे से लूटा गया जैसे मतलब बाइंग का सामने वाला बाइंग करना चाह रहा था ना डिलर्शिप बाइंग करना चाह रहा था वह है हावाई सही है भाई हम लोग सही जा रहे हैं न है जी तो यह देखिए उसके बाद होता है fraud using the fake SMS यहां पर क्या होता है इस तरीखे से से आपको मेसेज आते है यह एकाउंट विल बी सुस्पेंड़ फ्रॉम दर तुदे मतलब सो और सो दो ड्यू तो डू तो दा रॉंग डेट अब वर्त आस वेरिफाइट और आदार नंबर पैंकर प्लिस कॉंटाक्ट जा नंबर यह नंबर देते हैं इस तरीके से गीवन इस तरीके से आता है बाद इसमें पुरा नंबर आता है लेकिन यह लिंक आपके है ना बैंक से कनेक्ट होके राई भी रहती है इस तरीके से आपको फ्राउड मेसेज किया जाता है फिर आपसे पूरी डिटेल्स ली जाती है तो जबी भी आप मेसेजस वगएरा कुछ भी आते हो यहां पर भी आपको ओटीपी वगएरा मतलब लिंक क्लिक करने के बाद देना पड़ेगा तो यह चीज़ों का ध्यान में रखना आप यखीन मानिये मेरे कलीक थे हैं गौतम बुलके उनके अकाउंट में सिर्फ मतलब लग्की ली 25,000 रुपीज था वो बंदा भी है ना SBI को उसका जब पोर्टल आया जब पोर्टल ओपन किया पुरा-पुरा SBI का पोर्टल है उसने हमारे से मतलब देखा यार यह ऐसे क्यों आ रहा है इसमें मैं डिटेल्स भरू क्या मैं बढ़े है पुरा SBI का पोर्टल है बर्दे और क्या इसका ही है यखिन बनेगा उसका 25,000 रुपीज वितिने सकेंड ओड गया पैसा यह है सिम्स्वार फ्राउडस्टर ओटें कस्टमर्स पर्सनल डेटा तुरो अधा पीशिंग और सोशिल इन इंजिनेरिंग तो गेट एक्सेस अव दा सब्सक्राइब इन कस्टमर पोजिशन पोजिशन एंड इस्व दन्यू सिम कार्ट तो दा फ्राउडस्टर विद दन्यू सीम अंड़ से मुबाइल नंबर फ्राउडस्टर रिस्व दा अथंटिकेशन कोर्स ओटीपी बैंकिंग सर्विस यह मतलब थोड़ा सा कम होता है लेकिन यह पर पोस्ट कर दिया अब उसको पता चल गया कि यह बंदा भी यहां पर है नहीं इसका सिम कार्ड इंटरनाशनल में काम नहीं करेंगा और यह किसी को इतना इमीडियटली कॉंटेक्ट नहीं कर पाएंगा ऐसे डेटा धूरते हैं अब मेरे पास है ना मतलब फिर इनका यू स्टोर से है ना नया सिम ले लेंगे उसके बाद तीन दिन तक है ना आपके सिम वहां पर अबरॉड में वह परिशान होंगा कि भाई मेरा सिम काम क्यों नहीं कर रहा है वह कॉंटक्ट नहीं कर पाएंगा और यहां पर बंदा तीन दिन में है आपका सिम एक्ट्व करके नि te liksom बाइर product that online प्लाइटफॉर्म जब भी आप मतलब यह कि यह करते हों वह बोलता है कि और यह आप बताना है चाहरू हो पैसा की जरूरती नहीं कहीं भी शिर्फ आपको UPI अगर उसको आपने अपना UPI दे दिया तो वो पैसा easily transfer करेंगा लेकिन आपको QR code की भी मतलब I think में को ज़रूत नहीं है QR code आपको देना पड़ेंगा उसको scan नहीं करना पड़ेंगा आपको QR code है वो देना पड़ेंगा उसे लेकिन OTP आपको पैसा payment करने के लिए आपको OTP की ज़रूत नहीं है लोग ऐसे ही बोलते है कि भाई मैं आपको पैसा भेज रहा हूं मेरे को OTP दे दो पैसा भेज नहीं रहा है अच्छली वो आपके अकाउंट से पैसा चुरा रहा होता है ठीक है यहां पिका ते कॉलर बिल सेंदा मनी वाई यूपी आपको पूर्ट पूर अकाउंट तो बेसिकली वह यह वो बोल रहा है कि मैं पैसा भेज रहा हूं आपको लेकिन वह रिसीव वाली रिक्वेस्ट भेज रहा है आपको ठीक है तो एक चीज़ यह ध्यान में रखना है आपकी अपनी फैमिलीज को भी यह पॉइंट पर्टिक्रली बताइए जब को अब आपको पैसा भेज रहे है ना तो ओ टीप की ज़रूरत नहीं होती ğка कैचिद कम से कम यह चीज़ एक तो अपने फ्रेंट स सरकल में धर्कों और एजीगे करिए ला कि जभी भी आप पैसा कर रहे हो तो ओ टीपी की जरूरत नहीं होती है अभी यहां पर क्या होता है, producers have created hundred of the fake websites having the business sites as a part of the domain name, different e-commerce companies and the producer mentioned their mobile number as a customer support. These sites are created using the Google business facility in such as the websites are ranked higher in the Google search. Yes. Trusting the producer to be a customer care, executive people call them and following their instruction and lose money. जैसे मैंने बोला ना कि कुछ डिलर्शिप्स की नाम पर कंपनी हो मतलब पॉब्लिक को लूटा गया यह से इसी तरीके से होता है बहुत सारी वेबसाइट होती है जैसे अभी मालों कि चाय पॉइंट बोलकर यहां पर साउट इंडिया में है ना एक मतलब चेन है इसके नाम पर है ना मतलब पैसा लूट लिया गया जैसे लेंस कार्ड है आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो के बीसी में भी है ना लूटा गया के बीसी की वेबसाइट वगेरा बना करें ना उस तरीके से हम आपको और ओडिशन देंगे यह करेंगे इस तरीके से भीना जाता है पडूलिक से पैसा जाता है पैमेट फन यूजिंग पेक कॉमर्स साइट है इस इस यहां पर भी वेबसाइट बन रही है लेकिन फेक आइटम से लिए बनती है यह जो पूडक्स होता ही निया बस उसको फोटो बनाकर रहना आपको धुका दिया जाता है अभी यह सेम इसी केस में भी एक मैं आपको एक्जामबल बताता हूं होंडा हीरो पैशन का है ना मेरे एक दोस्त के पास में बाइक थी उसने कुछ पर्टिकुलर पार्स है ना ओनलाइन वेबसाइट से ओर किया था ठीक है वो फेक वेबसाइट थी अब उसने ओडर किया मेरे को चाहिए लेकिन वो सी ओडी दिया हुआ था चैशन डिलिवरी ओर था उसका जब कोरियर आया उसके सिटी में लोकेशन में दिखा रहा है वह एड्रेस तेंड लैंड मॉर्क दे रहा है उसको तो वहाँ पर आने के बाद उसने है ना ओडर कैंसल कर दिया अब फिर उसने वापस से उसको कॉल किया कि मेरा मतलब किस्टम वो फिर नेक्स दे के लिए पोस्ट पांड हो गया उसको तीन दिन तक इसी तरीके से सताया यह बहुत सारी क्या होते है यह पर भी आपको यह वेबसाइट मिलती है या फिर आप आप इंस्टा इंस्टागरम उगरा यूज करते हो तो वहां पर यह वेबसाइट सापकर मिलती है ठीक है तो यहां पर जब आप आप और कुछ भी कर रहे हो न अगर आपको जरूरत है तो ही यहां पर शॉपिंग कीजेगा अगर जरूरत है तब भी इसको आपनी यूपी हमने तो इतना मतलब यह समझा ठीक है कि इसकांप हो कैसे रहे ठीक है अब इसमें थोड़े से स्केम में यह भी बता तो अभी है कि जो हम लोग इसमें देख रहते हैं न फ्रॉड इस्टर में यहां पर यह वाला यहां पर क्या हो गया ना बेंगलोर सीनिए जनरल हीसको क्या होता है कि अ इसमें देली को आवसीन के लिए कोरियर किया तो मुझे करते हैं कि आपने डुबाइ के लिए कोरियर किया वाई जिसमें है ना ड्रक्स पकड़ा है तो बड़ा है कि नहीं सर आपके इसमें यह हो चुका है आपको फेडेक्स के तुरों ऑन-lain और यह राइस करो ठीक है इस तरीके से उसको कॉल किया गया मैंने उसको यह कर दिया लेकिन सेम केसा चाहिए जब पड़ते हैं यह सेम पैटन में है जो CEO को लूटा गया इसको बोला गया कि आपके इसमें ड्रक्स मिला है और आपके घर में बहुत सारा पैसा है तो ऐसा बोलके इसको है न 2.3 CR का पैसा लूट लिया है हम लोग ED से बोल रहे हैं हम आपके पास आरे हैं बोलके ऐसे बहुत सारे अभी जो केसा हो रहे हैं इसमें हमको बचना कैसे अगर ऐसा कुछ होता है तो हमको करना क्या है विक्टम अप देशा इसको रजिस्टर कर सकते हो उसके लब यह 24 इंट इन्ट इसमें नंबर है इसको आपका ट्रांजेक्शन सो मुश्किल है लेकिन आप है न पर्टिकुलर बैंक को आपको इन इंटिमेट कर सकते हो कर सकते हो कि यह मेरा ट्रांजेक्शन से ना मतलब फेक था या फ्राउड हो गया है मुझे मेरा बैंक अकॉंट को फ्रीज करने के लिए तो उसी तरह के से सब्सक्राइब से एकनोलेंटिमेर अख्नोलेंब व मुट्वी न लिंक लुख साइब यह सकते ह प्राइक भी किया जाता है ठीक है लेकिन टाइम लेता है इन केसस को यह करने में लेकिन अभी काम कर रहे हैं अब यखीन मनियागा कि साइबर हमारा इंडिया के साइबर से ज्यादा है ना हैकर्स बहुत एग्रेसिवी काम करते हैं मतलब हमारे हाँ पर बहुत स्लो काम हो रहा है जो किर्मिनल से हमारे से सिस्टम से बहुत आगे हैं और कुछ चीज़ इसमें क्या हो रहे ना आपकी वेबसाइट वगरा बनाते हैं अब अक्सर चीज़े क्या होता है फेस्बुक पर आपको वीडियो कॉल आ जाता है कि आपसे मतलब कोई ना कोई इस चीज़े में फस जाएंगा तो थोड़ा सा आप लोग भी यह रहे हैं बाखी का इन्फॉर्मिशन रिक्वाइट तु स्टॉप दा फ्राउट ट्रांजेक्शन से जब आप इसके मतलब मिनिमाम आपको क्या चाहिए वह अकाउंट नंबर किस अकाउ इतना अमाउंट आपको है यह डिटिल्स आपको रिक्वाइड रहेंगे जब आप कंप्रेंट राइस करोंगे या फिर आप है ना बैंकिंग के पास में जाओंगे तो यह चीज़े आपको देनी पड़ेगी तो यह हो गया हमारा सेशन खत्ब अबदर रहीम भाई हलो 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 हालो हाँ अबदर रहीम भाई सेवाल पुछना था जी और यह बहुँ हम यह अपकोई को पन करने के बादेने अदिमेट अपकोण करने के बाद रोजाना कोई-फोन आता है वह इसमें इन्वेश्ट एओ करेंगे तो सोची आपके पास जा रहा कहां से हैं वह समझ नहीं पुड़ती है इसके पहले ना मैं कुछ बोलना चाहूंगा कि यह सेशन रखने की पीछे अब नहीं बताया मैं बिलकुल नहीं बताया मैं शायद मतलब वह भी डिसकस करेंगे नहीं बताया वह बता दो कि यह सेशन रखने की पीछे क्या है क्योंकि अपने ग्रुप मेंबर के साथ में एक फ्रॉड हुआ है जो कि यह समझ कि मनला पेमेंट ट्रांसफर कर दिया कि अपने ग्रुप के ही मुफ्ति साब हैं बोलगी नहीं यहां पर तो क्या हो रहा है कि हमारे पास आभी 4000 5000 मेंबर्स हैं ठीक हैं अगर कोई भी कि आभी करें आपको कॉल कर रहा है एक भरोसा मतलब हो रहा है जैसे क्या हो रहा आज की डेट में देखो मुफ्ति हो गए ठीक है या फिर है ना कारी हो गएंर या पिर मुलाना हो गये आलिम हो गए अंठीच हो गहें मेरे की इनफॉर्मेशन वह ले रहा है थैक है अब मेरे को उसलिझ और मेरे दोस्त करना है डूसा नहीं सरकके आप importantes यह और यहान आप मुझे बहस देना टीक है यह तो आलिम साम को जानता हूं मैं मतलब भाई को जानता हूं वह तो आदमी है मैं बोला सब ठीक है आप मुझे भेज दो मतलब इतना इमोशनली मैं ही हो गया मतलब आप वही बता रहा हूं जैसे मैंने करीम भाई की एक्जामपल ली थी अगर मैं करीम भाई को कॉल करता हूं या पिछ चलिए मोसिन भाई के नाम से आपको कॉल आ गया है मोसिन वह ने मेरे को 5,000 रुपया दे दो 25 रुपया दे दो एडमीन में से हर मेंबर्स दे सकता है बराँबर क्योंकर मोसिन भाई एक मतलब आप जानते हो डाइली आपको कॉल देते हो आपको मतलब ये करते हो या ठीक है जरौत पेड़ी हूं कि मोसिन भाई कहा ही जा रहे हो ले कैं, कोई भी हो, मोसिन भाई हो, य एजास भाई हो, यदिन नाजिर भाई हो, य अब्दुरहिम हो, य मिली है, या फिर मुफ्ती वाहिजू समासाब हा तालीब भाई हो, डावी बाई हो, किसी से भी नहीं है, जिनकि य कोई हम पर एकर क्काराइग हों कि इतना बड़ा गुरूप है यह चीजे अभी के रमजान भी आ रहा है लोग चारिटी करते हैं यह सब चीजे आनी वाली है तो हम यह बोला जा रहे हैं कि आप भी तोड़ा सा मतलब एक सौधानी बढ़ते हैं इसमें तो अभी ऐसा ही हो गया तो फिर बाद में आ गए हमको हैं तो लगा shaun liất कैंगे भी पैसे पैसे मित्था क्रेस्त्이고 मेरे पस्तो पैसा आ जाएंगा अब मेरे को निकल नहीं निकल रही है मिरी पैसाप थूड़ा बेस दो, वो पैसा आ जाएंगा, मैं फिर वहाँ पर लैंड नोने के बाद है ना, पिर पहुँशने के बाद, आपको मैं, अगर नहीं भी आता तो मैं गर दूँगा, मैं बोला, ठीक है, जानता हूँ, एक, क्या बोलते हो, रिलेशन है, एक मुहबद बनी हुए, एक रिलेशनशिप है, तो हमने कर दिया, अब जब, मैं उस टाइम पर, जिससे मेरी बात हुरी थी, तो उनको भी कॉल कर रहा हूँ, तो वो भी नहीं उड़ा रहा है, और जिसके नाम से कॉल आ रहा है, मैं उनको कर रहा हूँ, फिर उसके बाद मैंने कॉन्टेक करने की कोशिश क्यों नहीं हो रहा है, मैंने बोला कि यार, और एक बनकर, यार, कौन बोल रहे हो आप, मैंने बोला कि यार, मैं उस गुरूप से, अच्छा, मैंने बोला, अच्छा, आप करीम भाई को जानते हो, या फिर जावीद भाई को जानते हो, या तालीब भाई को जानते हो, बोले हाँ, मैं जानता हूँ, तो अब यहां तीन चीज़े एक होगी, एक तो मेरा नाम, मेरा कॉंटेक नमबर उनके पास में था, और फिर मैंने अपने गुरूप का नाम मेरे से, मतलब इसक्लोज हो गया, फिर उसके बां मैंने पर्टिकुलर मेंबर का भी नाम 만들어 कर दिया, अब क्या हो गया, फिर मैने मुझे पता चला की या, इसक्यूल वैसे हो गया, फिर तालीब भाई,म्रान भाई, इसमें से हो गया, तो मानी कि उस बंदे के पास उनका भी नमबर चला गया पहले तो मेरा नमबर एक ही था है ना अभी दूसरे वाले का भी नमबर उस बंदे के पास चला गया तो इस तरीके से है ना इसके हमको साइकल चलता है तो एक बताने का यह था कि यह मामला जो हुआ है हमारे members को हुआ है लेकिन हमारे group में नहीं हुआ है हमारे group से उसका कुछ नहीं है लेकिन हमारे members को हुआ है तो इस तरीखे से हैना information leakage होती रहती है तो आपको यहीं बताना है कि आपको admin के तरो या फिर admin के नाम से या फिर आपके group में जो भी आपके family members हैं या फिर आपके personally मतलब जैसे school के groups होते हैं workshop groups college groups हो खेरा जो भी होते हैं आपके business groups होते हैं इसमें से कोई भी अगर किसी भी आप लोग को call करते हैं न दो बार उसको confirmation कर लेना जब तक पैसा नहीं देना ठीक है भले कितनी भी ज़रूरत हो अभी तो ये भी आ रहा है कि AI जो artificial intelligence बढ़ गई है जिसमें same to same photo लगा कि आपको video call की जा रही है जिससे पैसा लूटा जा रहा है तो artificial intelligence इतना बढ़ चुका है कि इसमें न जया मतलब या बहुत नुकसान है यार मेहनत करके पैसा जमा रहे हो इतना सबकुछ उसमें से 30-40,000 एक ही शौट में निकल जाता है तो फिर मेहनों तक है न मतलब ठीक है कमा भी लेंगे जाताना कोला तो नहीं बाई बिल्कुल वो क्या होता है न टेटा बिकता है बाई जैसे पैंकार अप्लिकेशन सोती है मतलब होता ने पूरा डेटा बिकता है